तो आज के वीडियो में हम देखेंगे अगर आपका कोई भी ग्रह सूर्य के द्वारा अस्त हो रहा हो, कर्क लगन हो और टेंथ हाउस में आपका कोई भी ग्रह अस्त हो तो तो यहाँ देखिए हम प्रत्येक ग्रह को लेंगे और एक एक करके देखेंगे जब वो अस्त हो तो रिजल्ट क्या क्या हो सकता है। तो कर्क लगन की इस प्रकार से आपकी कुंडली हो सकती है। अब सूर्य आपका हो सकता है कि नाइन्थ हाउस में है, टेंथ में है या इलेवेंथ में, कहीं भी सूर्य स्थित हो सकता है। जो अस्त ग्रह है वो आपका टेंथ हाउस में स्थित होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ हम शनि को लेंगे। शनि अगर आपका सूर्य के द्वारा अस्त हो रहा है तो शनि यहाँ नीच की स्थिति में आ जाता है और सूर्य यहाँ उच्च की स्थिति में आ जाता है। निश्चित ही यहाँ सूर्य प्रबल होगा, तो इस केस में जातक को ज़्यादा हार्डवर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको अपने कैरियर में सक्सेस जल्दी मिल जाएगी और कैरियर में काफ़ी रेपुटेशन, काफ़ी नेम फेम भी मिल सकता है। एक बहुत अच्छी अधिकारी लेवल की पोस्ट आपके पास होगी। सूर्य की इस स्थिति की वजह से या शनि के यहाँ अस्त होने की वजह से आपको जनता से मान सम्मान, पॉपुलैरिटी ये सब बहुत अच्छा मिल जाएगा। अब ये कंडीशन आपको राजनीति में भी काफ़ी अच्छे से आगे लेकर जा सकती है। तो ये एक बहुत ही हम बोल सकते हैं कैरियर के लिए बहुत बेटर स्थिति है। साथ ही क्योंकि अब शनि आपके लिए सप्तमेश और अष्टमेश भी है, उस केस में इन दोनों भावों के रिजल्ट प्राप्त करना आपके लिए इजी हो जाएगा। जैसे कि आपका मैरिड लाइफ अच्छा चलेगा, मैरिड लाइफ आपका एकदम बढ़िया होगा, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पर पार्टनर के साथ डिस्प्यूट होने के चांसेस जरूर बनते हैं। फिर आपको यहाँ पर क्योंकि आपका सप्तम भाव है वो पब्लिक इमेज का भी है, इस केस में आपकी पब्लिक इमेज काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा देखा जाए तो आपको हेल्थ वाइज भी पार्टनर की अगर हेल्थ के देखें तो हेल्थ को भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक बूस्ट मिल जाता है, लेकिन आपका पार्टनर डोमिनेटिंग अवश्य होगा। अगर स्त्रियों का चार्ट है तो उनका पति काफ़ी ज़्यादा एक अधिकारी लेवल का या बहुत बड़ा अधिकारी या बहुत बड़े पद पे हो सकता है और थोड़ा वो नेचर से रूड होगा। फिर शनि अष्टमेश है, अष्टमेश होने की वजह से आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशंस इजी हो जाएगा, आपकी लाइफ में चेंजेस जल्दी आएंगे और समय पर आएंगे। हाँ, ससुराल पक्ष से आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है, लेकिन उनके साथ कभी-कभी मतभेद भी अवश्य रहेंगे। फिर ये शनि का यहाँ अस्त होना यह भी दिखाता है कि जातक की जैसी चाहते होंगी, जिस प्रकार से जातक जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करेगा उसकी मेहनत का उसको पूरा पूरा फायदा मिलेगा। फिर हम यहाँ बुध को लेंगे। बुध अगर सूर्य के द्वारा अस्त हैं तो ये बुध आपकी कुंडली में बारहवें घर के स्वामी और आपके तीसरे घर के स्वामी हैं। इस केस में कभी-कभी ये भी हम देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक अच्छे लेवल की क्रिएटिविटी देखने को मिल सकती है। जातक अपने करियर में बहुत ज़्यादा आगे जाएगा, अपने टैलेंट का अच्छे से यूज़ करेगा, अपने स्किल्स का बहुत अच्छे से यूज़ करेगा, तो यहाँ आपकी स्किल्स बढ़ जाती हैं। साथ ही आपका कम्युनिकेशन लेवल बहुत कमाल का हो जाता है। दूसरों पर आप अपना प्रभाव छोड़ने में काफ़ी मददगार होंगे। इस वजह से कहीं ना कहीं आपके काम को बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलेगा, आपको आपके बॉस से बहुत ज़्यादा समर्थन मिलेगा, आपको पदोन्नति जल्दी मिलेगी, आप समय के साथ साथ अपने स्किल्स को और ज़्यादा डेवलप करते चले जाएंगे। फिर बुध बारहवें भाव के भी स्वामी, बारहवें भाव के स्वामी होने की वजह से जातक का कुछ हद तक ज़्यादा क्रिएटिविटी ज़्यादा क्रिएटिविटी लेवल हो सकता है, जातक आगे बढ़ने की कोशिश ज़्यादा तेज़ी से कर सकता है करियर में और वो जाएगा भी, काफ़ी ज़्यादा आगे जाएगा। और देखा जाए तो ऐसे में अगर आप कोई बहुत बड़े लेवल के क्रिएटर हैं तो आपको ज़्यादा नेम फेम और प्रसिद्धि मिलने के चांसेस हैं। जातक एक अच्छा वक्ता, एक अच्छा टीचर, ये सब हो सकता है। जातक कोई फाइनेंस के फील्ड में काम करने वाला हो सकता है, राजनीति में जा सकता है, राजनीति में वो बहुत अच्छे से लीड कर सकता है। फिर क्योंकि सूर्य सेकंड लॉर्ड है और सेकंड लॉर्ड का बुध के साथ यहाँ आना और सेकंड लॉर्ड थर्ड लॉर्ड को यहाँ अस्त करना निश्चित ही आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि जातक की वाणी का जो प्रभाव है दूसरों पर वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपका करियर कुछ ऐसा हो सकता है जहां पर आपको बार बार कम्युनिकेट करना पड़ता हो, बार बार ट्रेवल करना पड़ता हो या बार बार कुछ ना कुछ चेंजेस करने पड़ते हों। फिर हम लेंगे यहाँ मंगल को। अगर मंगल सूर्य से अस्त हो जाते हैं तो मंगल का तो खुद का ही घर है, ऐसे में मंगल की पावर और बढ़ेगी। और वैसे भी अगर मंगल अस्त होते तो क्योंकि अग्नि तत्व ग्रह है तो यहाँ पर मंगल की पावर फिर भी आपको बढ़ते हुए ही दिखाई देगी। इस केस में आपके लिए कैरियर में रेपुटेशन पाना इजी हो जाएगा, आपको कैरियर में अपनी स्किल्स का यूज करना इजी हो जाएगा और कैरियर में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना इजी हो जाएगा। लेकिन बॉस के साथ जो संबंध आपके रहेंगे उनको लेकर काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। इवन आपका नेचर भी काफ़ी रूड हो सकता है। जातक को अपने कैरियर पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा मंगल के अस्त होने से, और मंगल अस्त होने से जातक ज़्यादा करियर ओरिएंटेड होगा तो अपने डोमेस्टिक लाइफ को ठीक से नहीं संभाल पाएगा। डोमेस्टिक लाइफ पर फोकस नहीं कर पाने की वजह से जातक को काफ़ी परेशानियां हालांकि आएंगी, लेकिन फिर भी करियर लेवल बहुत ही अच्छा दिखता है। फिर यहाँ पर हम लेंगे बृहस्पति को। बृहस्पति अगर सूर्य से अस्त होते हैं तो बृहस्पति आपकी कुंडली में छठे और नौवें घर के स्वामी हैं। इस केस में आप अपनी बुद्धिमत्ता से, अपनी स्किल्स से, अपने ज्ञान से, अपनी जो भी बाधाएं कैरियर में आ रही हैं उनको बहुत अच्छे से दूर कर पाएंगे। आप अपने वर्क प्लेस पे बहुत अच्छा फील कर पाएंगे। इवन बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं आपके वर्क प्लेस पे जो आपसे सलाह लेते हों या आपसे कोई बात पूछते हों या ज्ञान रूपी कोई चर्चा करते हों। फिर बृहस्पति का यहाँ आना आपको फाइनेंशियल फील्ड में बहुत बड़े हाई पद तक पहुँचा सकता है, बहुत ही अच्छा लेवल का एक टीचर बना सकता है, एक प्रोफेसर बना सकता है। बृहस्पति का यहाँ आना ये भी दिखाता है कि जातक अपने घर से कहीं दूर सेटल हो सकता है। इवन उसको डोमेस्टिक लाइफ में थोड़ी बहुत परेशानियां जरूर देखने को मिलेंगी, लेकिन जातक करियर के मामले में काफ़ी अच्छा होगा। फिर जातक का करियर कुछ ऐसा हो सकता है जहाँ पे कोई स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिकता से भी वो जुड़ा हुआ हो साथ साथ में। इसके अलावा करियर में जातक अपनी क्षमता और ज्ञान का भरपूर उपयोग कर पाएगा। जातक करियर में समय के साथ साथ ज़्यादा प्रोग्रेस कर पाएगा। बृहस्पति का यहाँ आना यह भी दिखाता है कि जातक फाइनेंस के फील्ड में या आध्यात्मिक फील्ड में या ज्ञान के लेवल पे काफ़ी ज़्यादा उच्च हो सकता है। तो बृहस्पति यहाँ अगर अस्त हो रहे हैं, निश्चित ही ये एक बहुत अच्छा साइन हो सकता है आपके करियर में आगे बढ़ने के लिए।
फिर हम यहाँ शुक्र को लेंगे। शुक्र अगर सूर्य से अस्त हो जाते हैं तो शुक्र अस्त होने के केस में आपका पॉपुलैरिटी ज़्यादा बढ़ जाएगी, धन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ऐशो आराम बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन डोमेस्टिक लाइफ तो अच्छी होगी, बट आपको जीवन साथी के साथ रिलेशनशिप वाइज उतना अच्छा यहाँ पर नहीं दिख रहा, तो रिलेशनशिप वाइज कुछ इश्यू हो सकते हैं। फिर शुक्र का पावर भी यहाँ कम हो जाता है, अग्नि तत्व राशि है ही, तो सूर्य प्रबल होने की वजह से बस आपको रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा असंतुष्टि देखने को मिल सकती है, बाकी सब आपको अच्छा देखने को मिलेगा। आपका जीवन साथी काफ़ी डोमिनेटिंग होगा। अगर स्त्रियों का चार्ट हो तो उनमें स्त्रीत्व के गुण और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर पुरुषों का चार्ट हो तो उनकी वाइफ काफ़ी डोमिनेटिंग होगी, उनके कैरियर में बहुत ज़्यादा दखल देने वाली होगी और इवन उनकी वाइफ काफ़ी अच्छे कैरियर वाली, काफ़ी अच्छी फैमिली वाली, बहुत ज़्यादा रेपुटेड हो सकती है। साथ ही वो अपने पिता की बहुत ज़्यादा चहेती हो सकती है या पिता का जो प्रभाव है जातिका पर वो काफ़ी प्रबल हो सकता है। फिर शुक्र अगर अस्त है तो निश्चित ही शुक्र आपको धन का लाभ देगा, हमेशा पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी, जातक को नेम फेम अच्छा मिलेगा, रेपुटेशन की कोई कमी आपके जीवन में नहीं रहेगी। तो रिलेशनशिप वाइज या मैरिड लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब होना हम बोल सकते हैं, बाकी यहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। फिर चंद्रमा का देखते हैं। चंद्रमा अगर सूर्य से अस्त हो जाते हैं तो चंद्रमा लग्नेश है और सूर्य दूसरे घर के स्वामी। इस केस में इस बात की प्रबल संभावना है कि जातक का एक तो कैरियर बहुत स्टेबल होगा, कैरियर में उत्तरोत्तर वृद्धि होती जाएगी, जातक को कैरियर की चिंता बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी, जातक स्टेबल विचारों वाला होगा, अपना जब एक बार निर्णय ले लेगा तो उसको बार बार बदलेगा नहीं। जातक बहुत अच्छा मोटिवेटर हो सकता है, दूसरों के लिए काफ़ी अच्छा काम कर सकता है, सामाजिक कल्याण के लिए, लोगों के लिए, जनता के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। वो उदार स्वभाव का होगा, लेकिन उसमें थोड़ा सा रूडनेस जरूर होगी। साथ ही जातक थोड़ा आक्रामक भी होगा। लेकिन चंद्रमा का अस्त होना निश्चित ही सूर्य को बहुत ज़्यादा प्रबल कर देता है और सूर्य वैसे भी अगर प्रबल है तो निश्चित ही आपको बहुत ज़्यादा पर्सनैलिटी वाइज भी इसका फ़ायदा मिलेगा। पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा प्रभावी होगी आपकी, दूसरों पर अपना प्रभाव बहुत जल्दी छोड़ पाएंगे। साथ ही साथ ऐसे में कैरियर में बहुत ज़्यादा प्रगति की संभावना बनती है और जातक अपने कैरियर पर बहुत ही ज़्यादा फोकस करके चलेगा। तो ये कुछ संभावनाएं बनेंगी जब आपका कोई भी ग्रह इनमें से अस्त हो रहा हो सूर्य के द्वारा और टेंथ हाउस में स्थित हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।